नमस्कार साथियों, मैं विकास अवस्थी स्वागत करता हूं हमारे चैनल स्कोप रियलटेक में। साथियों, आज मैं आपको ले चलने वाला हूं RPS07 Yamuna अथॉरिटी की जो स्कीम है उसमें आने वाले सेक्टरों में सेक्टर 16, 17 और 20। जी हाँ साथियों, सेक्टर 16 और 17, 20 में क्या-क्या डेवलपमेंट हो रखी है, इसका क्या फ्यूचर है, कैसी कनेक्टिविटी है, क्या-क्या चीज़ें हैं वहाँ पे आज की डेट में, क्या-क्या चीज़ें आने वाले टाइम में आपको मिल सकती हैं, वो सारी चीज़ें मैं आपको आज प्रत्यक्ष रूप से दिखाऊंगा। तो साथियों, वीडियो में एंड तक बने रहें और वीडियो पूरा देखें कि ताकि आपको पता चल सके कि वहाँ पे ग्राउंड लेवल पर क्या-क्या डेवलपमेंट हो रखी है, कैसे कैसे डेवलप हो रहे हैं सेक्टर। तो साथियों, सेक्टर अगर मैं बात करता हूँ वहाँ का फ्यूचर, अगर जो 16, 17 और 20 है तो सेक्टर 20 का हम एग्जांपल लेते हैं पहले। सेक्टर 20 में आज की डेट में डेवलपमेंट हो रखी है थोड़ी बहुत, तो उसके चलते वहाँ पे रेट भी काफ़ी हाइक हो रखे हैं। पचपन से साठ हज़ार रुपये के रेट आज की डेट में सेक्टर में आपको देखने को मिलेगा रीसेल में। अगर आपका प्लॉट इसमें निकल जाता है तो आप ये मान लीजिए आपको एक तरह से लॉटरी मिल गई। साथियों, जो सेक्टर 16 और 17 है वहाँ पे अभी डेवलपमेंट स्टार्ट हुआ है, तो वहाँ पे भी रेट लगभग लगभग सारे जगह इक्वल हो जाएंगे। जब तक आपको पोजीशन मिलेगा उन सेक्टरों का, तब तक वहाँ पर रेट काफ़ी बढ़ चुके होंगे। और साथियों, कनेक्टिविटी की बात करते हैं अगर वहाँ पे, तो कनेक्टिविटी ये जो सेक्टर 20 है वो तो yamunaexpressway से लगा हुआ है, आपको पता है। और इसके साथ जो है इंटरनल रोड जो है 100 मीटर का है जेवर एयरपोर्ट तक। उसके बाद में अंदर जो स-, 60 मीटर रोडें हैं और सेक्टरों के अंदर जो प्लॉट आपको दिए जा रहे हैं हज़ार दो हज़ार मीटर के, उसके अंदर आपको 18 मीटर और 24 मीटर की रोडें देखने को मिलेंगी आज की डेट में। लेकिन जो सेक्टर 16-17 है साथियों, वो दूसरे हाईवे पर लगा हुआ है जो कि 130 मीटर का हाईवे है। नोएडा एक्सटेंशन से निकल के ग्रेटर नोएडा और यमुना एयरपोर्ट को, अ, कनेक्ट करता है, उसी पे सेक्टर पड़ते हैं सेक्टर 16 और 17। तो वहाँ की डेवलपमेंट बहुत खास तो नहीं, लेकिन हाँ धीरे धीरे सेक्टर डेवलप हो रहे हैं। और मैं आपको चल के वहाँ पे दिखाऊंगा अभी कि वहाँ पे कैसा डेवलपमेंट है आज की डेट में। 130 मीटर हाईवे पर ये सेक्टर सारे लगे हुए हैं। तो साथियों, इसी के साथ मैं आपको लेके चलता हूँ सेक्टर के अंदर और आपको एक एक करके पहले सेक्टर 20 का आपको, अ, ग्राउंड लेवल दिखाता हूँ कि ग्राउंड पे क्या-क्या चीज़ें हो रखी हैं। फिर उसके बाद सेक्टर, अ, दिखाता हूँ 16 का कि कैसा वहाँ पे डेवलपमेंट चल रहा है, क्या हो रखा है। फिर 17 का दिखाता हूँ। तो वीडियो पूरा देखें और स्किप ना, ना करें। और आगे इसी तरह का वीडियो और इसी तरह की जानकारी लेने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और, अ, लाइक करें। तो साथियों, चलता हूं आपको लेके सेक्टरों की तरफ और दिखाता हूं सबकी ग्राउंड रिपोर्ट कि क्या-क्या डेवलपमेंट हो रखी है।
तो साथियों, मैं आ गया हूँ सेक्टर 20 में। जैसा कि RPS07 में आपको बताया गया है कि एक स्कीम निकली है और उस स्कीम के तहत सेक्टर 20 में जो प्लॉट्स निकले हैं उनका ग्राउंड लेवल में दिखाने के लिए आ गया हूँ। तो मैं आपको दिखाता हूँ कि सेक्टर 20 में पार्क भी डेवलप हो चुके हैं, रोडें ऑलमोस्ट सारी बनी हुई हैं और यहाँ पे कंप्लीशन बन रहे हैं। आज की डेट में जो डेवलपमेंट हो रही है वो काफ़ी अच्छी हो रही है सेक्टर 20 के अंदर। इसमें जो जिस ब्लॉक में मैं खड़ा हूँ ये हज़ार मीटर का ब्लॉक है, 2000 मीटर का ब्लॉक हमारे लेफ्ट साइड में है, वो भी ऐसे ही डेवलप हो रहा है, वहाँ पे कंप्लीशन बन रहे हैं। अगर मैं इसकी कनेक्टिविटी की बात करता हूँ तो ये जो ब्लॉक हैं ये 60 मीटर से लेस, लेस हैं, चारों तरफ से इसके 60 मीटर रोड हैं और अंदर जो इंटरनल रोडें हैं वो 18 मीटर की मिलने वाली हैं। शानदार लोकेशन और शानदार चीज़ें चल रही हैं आज की डेट में। कंप्लीशन आप देख सकते हैं सारे बन रहे हैं, चारों तरफ बन रहे हैं, एक ही कंप्लीशन नहीं, अलग-अलग लोकेशन में अलग-अलग कंप्लीशन बन रहे हैं। तो साथियों, अगर इस लोकेलिटी में आपका प्लॉट निकलता है तो आज की डेट में आपको जस्ट डबल का फ़ायदा होने वाला है। यहाँ पे करंट रेट जो है करीब पचपन से साठ हज़ार रुपये के पहुँच चुके हैं करीब। तो साथियों, अगर आपका भी RPS07 में प्लॉट निकलता है तो यही इन्वायरमेंट आज की डेट में आपको मिलेगा और यहाँ पे आपको प्लॉट मिलेगा। तो साथियों, मैं लेके आ गया हूँ आपको सेक्टर 16 के अंदर। आप देख सकते हैं कि यहाँ पे न्यू डलने का काम हो रहा है सेक्टर की। जैसे कि आप देख रहे हैं कि सीवर पड़ रहे हैं, नालियाँ बन रही हैं, रोडों का काम स्टार्ट है। जैसे ही अलॉटमेंट होती है तब तक ये धीरे-धीरे काम अपने चरम सीमा पे आएगा और प्लॉटों की कटिंग होगी। तो साथियों, ये सेक्टर अभी बिल्कुल जीरो पॉइंट पे है। अभी यहाँ पे नॉर्मली बहुत ज़्यादा काम नहीं हुआ है, धीरे-धीरे काम चल रहा है, स्टार्ट हुआ है अब। तो आने वाले 2-3 सालों के अंदर ये धीरे-धीरे के डेवलप हो जाएगा। जैसे कि मैंने पीछे सेक्टर 20 आपको दिखाया, उसी तरह से ये भी 2-3-4 सालों बाद दिखने लगेगा। और जैसा कि आप चारों तरफ देख रहे हैं कि इधर काम चल रहा है आज की डेट में, तो जै-, जैसे सेक्टर 20 आज की डेट में डेवलप हो गया, वैसे यहाँ पे भी काम रफ्तार पकड़ रहा है। और उम्मीद करते हैं जब तक आपका अलॉटमेंट आएगा उसके क-, अ, कुछ ही दिनों बाद आपको यहाँ पे डेवलपमेंट देखने को मिलेगा। तो साथियों, मैं चलता हूँ अभी सेक्टर 17 की तरफ और आपको दिखाता हूँ कि वहाँ का डेवलपमेंट क्या है और कैसा आपको वहाँ का एनवायरनमेंट देखने को मिलता है। तो साथियों, अब मैं आ गया हूँ सेक्टर 17 के अंदर आपको दिखाने कि ग्राउंड लेवल पर क्या काम हो रहा है और कैसे कैसे डेवलपमेंट हो रहा है। तो साथियों, मैं आपको बता रहा हूँ कि ये 120 मीटर हमारे बगल में हाईवे है, हाईवे से जुड़ा हुआ ये सेक्टर है। बराबर में हमारे राइट साइड में ग्रीन बेल्ट है और जहाँ पे मैं खड़ा हूँ ये सर्विस रोड है सेक्टर की। और इसके इधर आपको दे-, दिख रहे होंगे सीवर वगैरह बन रहे हैं और इधर काम वगैरह चल रहा है। तो अभी ये जो सेक्टर 17 है वो सेक्टर का आकार ले रहा है। अभी यहाँ पे बहुत ज़्यादा डेवलपमेंट तो नहीं है, लेकिन हाँ धीरे धीरे करके, अ, काम स्टार्ट हो चुका है, रोडों का काम चल रहा है।
रोडों काम चल रहा है और आपको आने वाले टाइम में यहाँ पे रोड्स वगैरह सारी चीज़ें देखने को मिलेंगे। तो साथियों, इसी के साथ मैं आपसे विदा लूँगा और ये कहूँगा कि इसी तरह की वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और लाइक करें, सपोर्ट करें और ग्राउंड रिपोर्ट देखने के लिए हमें फॉलो कर लें।